हेलो हेलो अवाज आ रही है क्या तो भाई लोग फिस से आ चुके हैं हम जीटे फाइव एक्स्पेंडिडिन एंड इनहेज की वीडियो में और मैं थोड़ा सा माईक टेस्ट कर रहा था थीक है तो भाई मतल bisher कभी यहां बाईक के वाज जाता है के कभी मैं के वाज जाती यहां पर इससी में डहांती है हो लिए टॉल्च चिकत हो जाती है तो बाइक कर दूछत समस्या पहसानी कंत्र स्थर्गल है फ्रैंक्लिन यह था कि जिस प्रैंग का हिस्ता है ना उस प्रैंग के भाई पूरा सक्सेस्फुल होने पर शेक को डेट से 2 बिलियन डॉलर का नुकसान होगा भाई भूती भायानिक नुकसान है ना तो है अमने सचे क्यों नहीं क्यों न अपनी दुश्माइं निकाली जाए के साथ में और भाई उने शेक का मैंगो शेक बना दिया उसका कंसाइनमेंट चुरा कर भाई जो गाड़ी दी थी ना वह फ्रैंक्ली ने दिये थे उसके पैसे भी थीक है भाई ODR 8 के और पैसे उसने इसे दिये थे जिससे हम उसे उड़ा दें गाड़ी को नहीं तो हम तो शेक को पता लग जाता है तो भाई शेक हमाई पर हमला करे ता खतना को अला तो इसलिए फ्रैंकली ने उसे बढ़ाने के लिए कह दिया जो पैसे भाई लगे होंगे उसके चुराने उस चुरूने में जो security से deal करने में लगए होगी महनते जो भी हुआ होगा सब भाई frankly नहीं देखा हमाई जान छूटगी एक extra guide खरीदने से हमाई पैसे बचेगा पांच लाग डोलर मिले वह लग ठीक है तो इस दिन तो इतनी तकड़ी डील होगी थी तो इसे हमने उस दिन एक काम करा है ना कि भाई उसे किस्ते का strategic लुक्सान की लिए तो भाई लोग अभी जो है तुम्हाई भाई के कपड़े चेंज हो गए नहीं नहीं मैं टिक टोक विक टोक नहीं बनाए लगा ठीक है रील्स पर भी नहीं हूं है हाँ मतलब वह gaming वाली आती है वैसे कुछ भाई अभी क्या कहते है मुझे वह शुरुवात वाला सीन रिकोर्ड करे हुए कई दिन हो गए और यह बीच का तुम कहोगे टाइम इंटेवल हुआ क्यों तो भाई इसमें अपडेट आया था एक गेम में और मेरा वह अपडेट से से काम नहीं करना था तो अब उसे फिक् की बात करें तो हम चला रहे हैं डुगाटी वी फोर पानीगेल नहीं यह बुगाटी नहीं यह डुकाटी है डी-उ-सी-ए-टी आई हाँ थोड़े सी वाज़ों भी गड़ आई होगी क्योंकि सुबस में जुखाम भी हो गया इतने सुब शगुन हो रहे हैं में साथ मैं ब यहीं काम है क्यों क्या गाता है नई-ए बाइक से जीनता है और फिस बाइक को बेग देता है ठीक है तो उसकी क्या है अभी आशी ट्रांसफर नहीं यह नहीं होती इतने तुम इसे यूज कर लो ना तो तो क्योंकि हम ऐसी चीह रहेते हैं जिनका कोई नाम पता ना हो और भ इसे ऐसे करके यह देखो अभी मैं तो मैं दिखाता हूँ क्या भैतरी ने इवियास है मतलब इस टॉपी पे ना भाई इतना टकड़ा स्टेंट कर पा रहे हैं मैं बता ही सकता तो बात कहें इसके इंजन की तो इसके अंदर है ग्यासो तीन सीसी का डैस्मोड्रोमिक 90 डिग्र 120 V4 इंजन और यह देखो भाई इसे मैं इतनी लंबी स्टोपी मार पा रहा हूं यार ये तो BMW से लंबी स्टोपी है और इसे मतलब इस टोपी मारते मारते भी मैं इसके ड्रेक्शन चेंज कर पा रहा हूं जो कि वो भी काफी तकड़ी चीज़ है तो भाई या मतलब यह बा ओ भाई 257 और ठीक है भाई दोस्ट धाइसो कम बोल दीती मैंने धाइसो से भी काफिया के जाएगी 257 तो भी पहुंच गी ओ ओ ओ भाई भाई बाई क्या टॉप स्पीड और भाई और अब मैं जागे हाई वे भाई बाई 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 का लटसीन और यह मैं किसी और सड़क पर चला था और अभी किसी वह सड़क पर हूँ क्यूंक्ण जो है काफी ज्यादा हलकी है मतलब जैसे इसका इंजन इतना पाफ़ूल है उस पीड पर इससे तो भाई टॉप स्पीड टैस्स देखे तुमने इस वाई कर कितना तकड़ा है ठीक है मेरे तो भाई मजा गया एक दम से ऐसा जूप करे बगाने में ठीक है गाड़ी रोकने की इस्ट्रेक्शन मिल गिया और लाइट भी चलिगी अभी भाई ये वुमें जो ह टारगेट मतलब वो मिला है कुंट्रेक्ट और वो आर्मी के लिए काम करता है ठीक है और यह भाई यहां साय के साथ ट्रक जमा हो रख्या है मैं काम करता हूं भाई इस्टिकी वाम हम यूज करते हैं हर बार आर्मी वाले बंदों के लिए और यह बंदा ही बाइक पर है ठी थीक है यह ले सर ठीक है बाई बाई सर एव नाइस डे वह भाई फोर दिया वह भाई हम निकल गए बाई के पिछे सारा इलाका दुआ दुआ हो गया बाई दोचा ट्रक भी फट गया उंगा उसके साथ ग्लो बाई एक दुम ट्रक के सामने अड़ा कर जब इंस्ट्रक्शन द चाहा था तकडी सी वह सारी बंदों में जा दी ठीक है बाई एक बंदा है वह उसका काम है रेलवे ट्रैक पे शेक का समान उतरवाना जो ड्रक्स आती है उसकी उसे उतरवाना और भाई अब हमने ड्रक्स भी चुझा ली थी तो उस बंदों काफी तकडी सीक्रेटी में जादी भाई यह साहे बंदे भाग रहे हैं अब हमाई से बचके कोई नहीं कि वाई यह सम जी अपने पास अब इन्हें पता तो ऐसे भी लगी गया तो क्योंना ठोकी नहीं है ऑई बस में बैठ रक्ता यह भाई कवा देखो कैसा लेकता इसने बस में बैठ बैठ आ है जिससे की चल्डा ड्राइवर बनके घूम रहा है ड्राइवर के साथ में सिक्योर्टी क्या कर रही है बाई बसे भी इसने बन्दे बिठा रखें सिक्योर्टी के लिए एक काम करता हूं भाई इस बस को थो फोड़ी देता हूं मैशीन चला कर ठीक है भाई हमने बस के अंद्रे के साय बंदे बाहना दी भाई सायव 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 उसकी security के लिए बैठे थे उसे कवल एक था बस का कि मतलब लोग कोई ये सोचेगा hitman जो आएगा कि तो कोई आम बन्दा है किसी गलती से हीट मिलगी ठीक है और वो बच जाएगा जोसी बन्दा है लेकिन भाई हमने उसे ठोक दिया ठीक है बस में पूरी में अपनी बाई security गार्ड खै वह भाई हमें ये गंशने м abide या बिलिया द्रुक्स का और ये एक अग्साइयमेंट ज़ुए शेक का ज्यांदा है लोगS इंटॉस में तो हम क्या करते हैं भाई से ट रक को रोकना है से ट ड्रक सक करना है लुजे क्यों टिस्ट्रॉय करना है कि यह फोड़ा है तीक है बाई अद्ध हद्ध हो गया बंदा और ये इसे जो डिस्ट्रॉय का नाम है इसके अंदर क्या है बाई ड्रक्स तो थोड़ी सी है वह समान भी है तो उसने क्या है कवर कि तरह यूज़ करने के लिए कहा मतलब करक था इसे ठीक है और ये भी निकलते है और ये इस बंद ये लोड करवा के भेज जा था रेलवे स्टेशन से जो बंदा आपने ठोका है आगगे अगे वह वह गंसार्मेंट जाता हो मिल गया तो भाई पने उसे भी डिस्ट्रॉय कर दिया तो भाई लोग आज हमारे लिए सिम्योन ने भेजी है एप्रिला RSV4 उसके बारे बहुत काफी कम लोग जानते हैं लेकिन इसके अंदर है 1099 CC का ट्विन सिलेंडर लिक्विड कूंड डीडी एट्सी इंजन और साथ में 6-speed gearbox और मल्टी प्लेट वेट क्लिच सिस्टम मेकैनिकल स्रीपर के साथ जो किसे काफी बढ़िया बाइक बनाता है तो आज जो है बाइस हो रखी है तो इसमें क्या है इसके एबियस का test you हो जाएगा डूकाइस के अंदर और साथ कीसात सारे सारे वीली स्टॉपी वगर कंट्रोल तो हैं तो वीली देख चेहें सबसे पहले और बाई मल्टीबल वीली मार पारी है और यह मारी भाई टॉपी ओभाई काफी लंबी स्टॉपी मार पा रही आर या फिल वह बाईश के मोसम में रपट नी री बिलकुल भी ओभाई बाई इस टॉपी मारते हुए टर्ण वह यह बाईश जो है यह पड़ी थी हमें 84,000 डोले की जो कलवाली बाईश थी वह पड़ी थी 2,07,000 डोले क और यह 84,000 डोले की जबकि इंजन दोनों का करीब करीब बराबरी है और ABS इसका मतलब प्रैक्टिकली मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा क्योंकि उसके टाइम पर बाईश नी थी तो टायर रपट नी रहे थे लेकिन इसके टाइम क्या बाईश बहुत ज़्यादा है तो ट कुछ और काम है हमें भाई आया था अभी ट्रैवर का फोन थोड़ी दे पहले मतलब जब उठेते उस ट्राइम तो ट्रैवर ने कहा के तुम्हार कोई पैसे लोटाने का प्लाना है तो हमने कहा के नहीं अभी तो हम नहीं लोटा सकते है हमारे पास बस इतनी पैसे हैं कि हम खचा उठा पाएं असानी से तो उसने कहा के मेरे पास एक तरीका है जिससे कि तुम मेरा लोन भी चुका दोगे और अपने लिवी कुछ पैसे कमाल होगे तो हमने पुछा कि बताओ क्या है ऐसा है ना हमें तो बाई सही चीज है तो उसने बताए कि जिस गरे पहले मार्टि और से शिफ्ट होने में और वहाँ पर सिक्यूरिटी के नाम पर खाली कुछ गैंग मेंबर्स ही है जो गार्ड बनके खड़े है प्रोफेशनल गार्ट भी नहीं है जो कोट्पेंट वाले हैं से बंदूक लेके उतने तकड़े से ना वह वाले गार्ट भी तो इसे तुमार और वह पेंटिंस उसे घह में लग रखी है तो उसने का क्या जो है कुछ जादा इंह पर सेंट मैं रखूंगा और तुमारा जो है लोन साय का साय क्लियर हो जाएगा और 30% जो कटो गा उसका वो भी तुमें मिल जाएगा साथ की साथ उसने भाई लामार से कहके में काफी साए वैपन्स भी दिलवा दिये मैं तुमें दिखाता हूँ है पूरा वैपन वील भर ये बेशवोल का लट्था ये है भाई क्रोबार जिससे डब बब बे खोलते है और ये है भाई प्रॉक्सिमिटी माइन इसका क्या है जैसे ये गाड़ी यहां से निकली तो अगर मैं च अगर इसको उपर से कुछ उतार गए जाएगा तो भाई फोड़ देगा उस चीज को यह वह बहुत तकड़ी है भाई मशीन गन है पूरी ऐसी पूरी पित्तर की दिवाल से खड़ी करें यह बहुत ही जादा खतनाग ऐसे यह दखो वह गाड़ी है भाई फट गई थोड़ी स क्या होता है तो मैं तुम्हीं बताता हूँ ए नेतरांस्फम में के मुवी है मैं नाम नहीं याता उसका लेकिन है वह टांस्फोमेस है तो उसमें ख行了 यह बहुत इस लेकिन यह उसका छोटा वर्जन है और यह क्या भाई बहुत तेज स्पीड से छोड़ती है प्रोजेक्टर एल को मतलब एक तरह से जैसे हमारेंगे ना ऐसी जाकर हिट कर जाता है यह दखो जैसे माला ऐसी जाकर लगा जैसे बुलट होती है एक नोमल है ना तो जैसे हमने इंस्टेंटेनियसली जैसे करोगे फायर धब यह है इसकी चीज भाई जहां पर जाकर लगती है वहां पर जाकर धमाका हो जाता है ऐसा नहीं कि बुलट में कोई बंब अगया भर आयता है एक्स्प्लोजिव है नहीं इसकी स्पीड इसमें जाता होते है बहुत तेज स्पी लेकिन क्या है यह एक छोटा वज़न है उसका ठीक है भाई आगया हम अपनी डेस्टिनेशन पर और ट्रेवर ने में बता था कि इस हाइस्ट में हमें करीब-करीब एक मिलियन डॉलर पढ़ जाएंगे कि भाई उस बंदों काफी मतलब कुछ चारा ही मेंगी पेंटिंग्स पसंद है आगया एक मिलियन डॉलर तो हमें पढ़ेंगे 30% पे 70% पे ट्रेवर गो तो काफी से पैसे पढ़ जाएंगे ठीक है इधर खड़ी करते है अपनी भाई यह काफी बड़ा मेंशन है पूरा प पाली पेंटिंग है जो हम काट रहे हैं लावी बड़ी महेंग मेंगी खरी दीती शेक के लोंडेन है क्योंकि साथ है कुछ जादे ही शोक है ठीक है अब हम पाड़ लेंगे वह जहां भी हो जाता है बंदा वहां पर मतलब घर सेट होने से पहले मतलब उसके शिफ्ट होने स भाई वो तो एक दम रेयर आर्ट पीस थी और भाई इंटिरियर बिया कुछ कम निक है काफी सही बना खाई नोने शेक का लोंडा भी तो शिफ्ट नहीं हुआ जब इतना सही इंटिरियर बना खाई मतलब एक क्लासिक टाइप सा काफी सही इंटिरियर है भाई ये निकाली पिस्टल और कहां है आजा वाई बजा दी गोली हमें अच्छा कारी करने हैं डिस्टर्ब करने आगे बीच में वह मुझे लगता है शेक के बंदों को बता दिया होगा ने इंफॉर्म कर दिया होगा तो जैसे हम भाल लिकडेंगे वह माइंद जा कर रहोंगे ठीक है तो फ नुए वह ताकी करेडा। कशले करेज टूब जाता राइए ने थीघन ऐसे जैसे होगा बाता क्रुदा कर देना in a garage से पहले तेल गते हैं सारे में फिर करते हैं शिक इंदर करनेगा लगके वेश भाये बाइक के उस्टिक मारे लगाता हैं ब्लुआ पढ़ेगे तो आप अघसे दूरी हैं काफ़ë जियांदा जैसे यहां पर आगा है region यह जाएंगी साथ मैं प्रोसे स्टिकी बॉम भी लगाता हूं इस इलाके में यह क्या है यह आसपा साइंस नहीं फटने के जिससे नहीं कहीं भी चिपका दो यह बटन दबागी फटते हैं भाई पूरा बारुद बारुद होगी अजगर मैं और मैं करता हूं भाई मोल्टो फैक इदर की तरफ इससे पहले आग आए ओभाई ओओ भाई खतना का लग रखी अंदर वाई इसमें भाई आग जल जा जा रही है ना बंभी फटते जारे हैं और बाई यह तो बड़ी फर्क्या लग रख्या है अब मैं कहता है प्टबट अपनी बाई को उठता हूं यहाँ प प्टबट चोड़े वे थो उन्होंने थे तो ठीक ठाक से गया लेकिन भाई इतने भी तक्ड़े नीट है वो यह उन्हें लगा कि खाली घर है इसको को नहीं कुछ क्या कुछ कर ने आएगा है ना किसी को पता भी नियोंग अभी तक तो किया से का लॉंड़ा रहने माने की सोच रहा है कुछ खई भी लिया चेकन है लेकिन भाई हमने तभी घर को फोड़ दिया और यह देख पूरा जो इलाका ना यह घर काई है यहां पर भी कुछ बनाए रखाए नहीं ज्यादा रिनोवेशन गया निका रखी लेकिन यह पूरा इलाका घर काई है इसका भाई ब पूछते हैं उससे ठीक है तो भाई लोग अभी हमाई ट्रेवल से बात हुई है और उसने हमें बताया के जो तीन लाक डॉलर के आसपास ही मिलेंगे तुम्हें उससे कहा था कि पूरी पेंटिंग थी मतलब जो इसका फुल प्राइस था एक मिलियन डॉलर के आसपास तुम अब भाई मोसम भी एकदम तूफान कर रखा ओ भाई क्या बिजली कड़की है देखते हैं अर्फान्य को रही है अब थाय क्यों वह निस्सलाइडारी धन्स है तून-बंदों से जैसे बचते भूचते मुचाते हैं हमने ट्रेवर के बंदों को अपनी पेंटिंगे बेख है और यह वाई काले कोट वाले वेज़ेते ट्रैवर ने और मोसम भी वाई काफी तकड़ा हो रखाया मतलब ऐसा बिजली बिजली तूफान एकदम खतनाक वाला भाई आग देखो कहां तक जा रही है उड़के हवा के वेज़े से जब कि क्या कहते हैं अभी बाइस ही पड़ आप तो कर देना लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब और बाई डेली अपने शोट्स भी आते हैं करीब करीब बस मोस्ट वैबली कलनी आने का बाकी डेली आते हैं ठीक है तो देख लिए खोड़ा साब अच्छा लगता है मजा आता है ना बिना पता है देख लिए करो और बाई शेयर में कर दो ही तो मस्क से ठीक है मजा जाए चाहिए भाई बहुत महत लगिए इस वीडियो को बनाने में तो लगना चाहिए के हां के कुछ हुआ है अच्छा किया है कुछ है ना तो समझे हो तुम समझदार हो